अगर आपको वीडियो सही लगे तो प्लीज लाइक इट और अपने फ्रेंज के साथ शेयर करिए फर्स्ट क्रिकेटर ने अपना T20 क्रिकेट से रटायर्मेंट अनौन्स किया है मिस्टर क्रिकेट टीम की बात करें तो हाल ही में विमेंस टीम के नए कोच अपॉइंट किये गए है मिस्टर रमेश पावार जो की मिस्टर तुसार अरोते की जगह लेंगे जिनोंने टीम के साथ कुछ डिफरेंस होने के वज़े से रिजाइन कर दिया था इसी साल नवंबर में विमेंस टीट्वेंटी वर्ल्ल कप भी होने वाला है ये वेस्ट इंडीज में होगा और ये पहला टीट्वेंटी टूर्नामेंट होगा जहां पर UDRS यानि की अंपायर डिसिजन रिव्यू सिस्टम है उसको यूज में लिया जाएगा नेक्स क्वेशन है विच इंडीज अमेरिकन साइंटिस्ट हैं फांड चंद्र मोहन है वो इंडो आमेरिकन साइंटिस्ट हैं जिनोंने आईबीड को प्रेडिक्ट करने के लिए शिंपल वेज को डिसकवर किया है कमेंट बॉक्स में बताइए ऐसे कौन से इंडो ऑस्ट्रेलियन है जिनोंने 2018 यानि 2018 का फिल्स मैडल जीता है फिल्स मैडल है उसको मैट्स का नोबेल प्राइज भी बोला जाता है इसके अलावा उनकी most famous books है वो है Without Fear और The Life and Trial of Bhagat Singh Mr. Nayar है वो एक generalist थे इसके साथ साथ वो Indian High Commissioner भी रहे थे UK में इसके अलावा वो रज्य सबा के member भी रहे थे Next question है which country is to host the 9th edition of Mountain Ecos Literature Festival 2018 यानि कि Mountain Ecos Literature Festival है उसको कौन सी country host करवाएगी Right answer है भुटान भुटान इस event को host करवाएगा इसके साथ साथ इंडिया और भुटान है वो अपनी relationship के 50 year पूरे करेंगे भुटान की बाद करें तो भुटान है वो सार्ट यानि की दक्षिन एशिया इचेतरिय सहयोग संक्षन और विम्स्टेक यानि की Bay of Bengal Multisectoral Initiative for Economic and Technical Cooperation का भी member है Comment box में बताइए कितने भारतियर रज्य है भुटान के साथ अपनी boundaries share करते हैं Next question is which Indian shooter cleansed silver in men's double trap shooting event at 2018 Asian Games यानि की 2018 Asian Games में किस भारतियर shooter ने silver medal जीता है men's double trap shooting event में Right answer है शारदूल विहान शारदूल विहान ने men's event में silver medal जीता है Asian Games की बात करें तो ये इंडोनेशिया में हो रहे हैं ये इंडोनेशिया के जकारता और पहलें बैंग में हो रहे हैं और पहली बार ऐसा हो रहा है कि दो cities हैं वो Asian Games को co-host करवा रही हैं अभी तक इंडिया ने four gold medal जीते हैं जिसमें से दो wrestling में और दो shooting में हैं Wrestling में gold medal जीता हैं बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट ने और shooting में gold medal जीता हैं इसके अलावा इंडिया ने चार silver medal जीते हैं चार के चार silver medal शूटिंग में जीते हैं प्लेयर्स का नाम है दीपक कुमार, संजीव राजपूत, सारदूल विहान और लक्षर शोरांट इन्होंने शूटिंग में silver medal जीते हैं इंडिया की तरफ से इसके अलावा इस इवेंट में अभी तक इंडिया ने 10 bronze medal भी जीते हैं यानि की BIMSTEC की 4th summit का host कौन सी city होगा? राइट आंसर हैं काटमंडू, BIMSTEC की 4th summit है वो नेपाल के काटमंडू में होगी इसके साथ-साथ 2018 के साख business leaders conclave है वो भी काटमंडू में ही थी BIMSTEC के बात करें तो यह है Bay of Bengal Initiative for Multisector Technical and Economic Cooperation प्रेज़ेंट टाइम में नेपाल इसका चेर होल्डर है इसके members है BBINMTS यानि की बांगलदेश, बुटान, इंडिया, नेपाल, मैनमार, थाइलेंड, सिरलंका इसके पर्मन Secretariat है वो धाका में है और इसकी स्थापना 1997 में हुई थी इसकी first summit हुई थी 2004 में Thailand में, second summit हुई थी 2008 में इंडिया में third summit 2014 में Myanmar में और fourth summit 2018 में नेपाल में हुई थी next question is which country has launched its first state of art domestic fighter jet COSAR यानि की किस country ने COSAR नाम का domestic fighter jet launch किया है right answer है इरान, इरान ने इस fighter jet को launch किया है ये fourth generation fighter jet है इरान के बात करें तो इरान ने हाल ही में English education को primary schools में ban कर दिया है इसके अलावा US है, वो इरान nuclear deal से हट गया है, यानि की US इरान nuclear deal को support नहीं करेगा इरान nuclear deal को JCPOA भी बोला जाता है, JCPOA का मतलब है Joint Comprehensive Plan of Action इसके साथ साथ US ने इरान को pressure करने के लिए इरान action group भी बनाया है इरान की बात करें तो इरान की capital है तेहरान, Mr. Hassan Rouhani है, वो इसके president है और Rial इसकी currency है Central Asia और Afghanistan में better connectivity के लिए इंडिया ने इरान के चाहबार port में invest किया है Next question is, Which well-known personality has become the new brand ambassador of Sanjay Gandhi National Park? यानि के Sanjay Gandhi National Park के नए brand ambassador कोन है? Right answer है, Ravina Tundon, Miss Tundon है, उनको महरास्ट government ने Sanjay Gandhi National Park का नए brand ambassador बनाया है To spread awareness about environment Sanjay Gandhi National Park का पुराइना नाम था Boriwali National Park जिसको 1996 में change करके Sanjay Gandhi National Park कर दिया गया ये महरास्ट मिस्तित है, इसके अलावा National Park है, चांदोली, गुगमल, नवगाओ, तादोबा और पंच पंच National Park है, वो महरास्ट और मध्यपरते इसके border परस्तित है Comment box में बताइए, Which is India's first National Park? इसके साथ साथ, road safety के लिए हाल ही में किस वोलीवूड personality को brand ambassador बनाया गया है Next question है, इंडिया's largest startup incubation and acceleration भामाशा टेक्नो हब has launched in which state? यानि कि startup को boost करने के लिए भामाशा टेक्नो हब है, उसको किस state ने launch किया है? Right answer है, राजस्तान, राजस्तान ने startup hub को launch किया है, जिसका नाम है भामाशा टेक्नो हब, राजस्तान के बात करने तो राजस्तान के जुझुनु जिले में ही portion अभियान, जिसको national nutrition mission भी बोला जाता है, कि शुरुवात हुई थी, इसके अलावा, बेटी बचाओ, बेटी Fellowship 2018, यानि कि JC Boss Fellowship के लिए किने सेलेक्ट किया गया है, राजट अंसर है, अप्पाराव पोदिल, Mr. अप्पाराव है, वो हैदरावाद University के Vice Chancellor है, उनको इस Fellowship के लिए सेलेक्ट किया गया है, JC Boss Fellowship है, वो Mr. जगदिश चंदर बोस की मेमोरी में fellowship है, Mr. जगदिश चंदर बो वीडियो पसंद आया हो, तो like it, share it with friends, इसके साथ साथ आप से जो भी questions पूछे जाते हैं, उनका answer comment box में जरूर लेखिए, और चैनल को subscribe करिए ताकि आपको latest notification मिलती रहे, thank you and that's all for the day.